Hello friends, today we will discuss how to assume numbers in AP and GP. So let's start the video. तो देखिए इसके अंदर आपको ये तो पता ही होगा कि तीन नंबर AP में कैसे लेते हैं, ये तो टेंथ क्लास से ही आ जाता है। तो ये है A minus D, A, A plus D. अब आपके मन में ये डाउट आएगा कि क्या यही तीन नंबर हम ले सकते हैं? जी नहीं, आप और भी अलग कोई तीन नंबर ले सकते हैं, पर ये जो है स्टैंडर्ड है, इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा आपको कि आप ये लीजिए। अब देखिए इसमें आप ये याद कीजिए कि इसके अंदर जो कॉमन डिफरेंस है वो प्लस के डी का है, क्योंकि देखिए ए माइनस डी में जब आप प्लस का डी जोड़ेंगे तो ए आएगा और इसमें जो है प्लस का डी जोड़ेंगे तो ए प्लस डी आएगा। अब देखिए अब फोर फोर टर्म्स एक AP में कैसे लेते हैं। तो सबसे पहला जो टर्म आता है ये आपको याद रख लेना है कि ये ए माइनस थ्री डी हम इस तरीके से लेते हैं। देखिए मैं अब बार बार कह रहा हूँ आपको कि आप और भी कोई नंबर ले सकते हैं, लेकिन ये जो है एक स्टैंडर्ड है। तो ए माइनस थ्री डी इसके अंदर आप जो है प्लस टू डी का कॉमन डिफरेंस ऐड कीजिए। तो देखिए जब प्लस टू डी का आप कॉमन डिफरेंस ऐड करेंगे तो आएगा इसमें ए माइनस डी। अब वापस से प्लस टू डी का कॉमन डिफरेंस ऐड करेंगे तो आएगा ए प्लस डी, और अब इसमें प्लस टू डी का कॉमन डिफरेंस ऐड करेंगे तो ए प्लस थ्री डी। ये आपको याद करना है, जब फोर टर्म्स लेते हैं तो प्लस टू डी का जो है कॉमन डिफरेंस आता है। अब ए माइनस थ्री डी में प्लस टू डी करेंगे तो ए माइनस डी, फिर ए प्लस डी, और प्लस टू डी इसमें करेंगे तो ए प्लस थ्री डी। तो अब चलते हैं five terms in an A P. तो देखिए इसके अंदर आपको याद रखना है कि जो सबसे पहला टर्म है वो है ए माइनस टू डी। अब इसमें आपको याद क्या करना है कि इसके अंदर जो है प्लस के डी का कॉमन डिफरेंस है, तो ए माइनस टू डी में आप प्लस का डी करेंगे तो ए माइनस डी। अब इसमें फिर से प्लस का डी कीजिए तो देखिए ए ही आ जाएगा, क्योंकि plus D minus D zero हो जाएगा। अब इसमें प्लस का डी ए प्लस डी, अब इसमें भी आप वापस से प्लस का डी करेंगे तो वो आ जाएगा ए प्लस टू डी। अब देखिए कितने नंबर हो गए, एक दो तीन चार पाँच। मैं एक बार फिर से आपको ये रिवाइज़ करा देता हूँ, इसके बाद हम GP का सीखेंगे। तो three terms in an A P, A minus D, A, A plus D, common difference plus D. Four terms in an A P, इसमें कॉमन डिफरेंस जो है प्लस टू डी है, A minus three D, A minus D, A plus D, A plus three D. Five terms in an A P, A minus two D, A minus D, A, A plus D, A plus two D, और कॉमन डिफरेंस है प्लस के डी का। और ये जो है क्वेश्चन आया हुआ है jee mains 2020 सितंबर में डायरेक्ट, जिसमें इन पांच टर्म्स का जो है सम दिया हुआ था और प्रोडक्ट दिया हुआ था, फिर ए और डी की कुछ इस तरीके से वैल्यू पूछी हुई थी, और ये डायरेक्ट क्वेश्चन था। अगर आपको ये याद होते तो आप डायरेक्ट क्वेश्चन कर देते, मतलब बिल्कुल सिमिलर सा ही क्वेश्चन था, एग्जैक्ट तो मैं आपको नहीं बता सकता, अभी मुझे याद नहीं है। अब देखिए अब हम चलते हैं three numbers in a GP way.
Now friends we will learn how to take three numbers in a GP. So let's assume first number as a by r, then second number a and third number a r. तो देखिए इसमें आपको कैसे याद करना है। पहला नंबर ए बाई आर है, तो अब जो है आपको इसमें कॉमन रेशियो जो है आर लेना है। तो इसको देखिए आप अगर आप आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ ए आ जाएगा, फिर वापस से आपको आप इसको आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए आर आ जाएगा। अब देखिए four terms in a G P कैसे लेंगे, देखिए ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। तो पहला टर्म आप लेंगे इसके अंदर ए बाई आर क्यूब, इसमें आपको पहला टर्म याद कर लेना है। अब देखिए इसके अंदर जो कॉमन रेशियो आर स्क्वायर है, अब वो उसमें इसमें आपको जो है मल्टीप्लाई करते जाना आर स्क्वायर। AP वाले में आपको जो है कॉमन डिफरेंस जोड़ना या घटाना होता है, इसमें मल्टीप्लाई करना होता है या डिवाइड करना होता है। तो इसमें आप आर स्क्वायर मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आ जाएगा ए बाई आर, ठीक है। अब इसमें आप वापस से आर स्क्वायर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा ए आर। अब इसमें आर स्क्वायर मल्टीप्लाई करेंगे तो ए आर क्यूब। वापस देखिए पहला टर्म है A by R cube, R square देखिए मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे आर नीचे बच जाएगा, और फिर वापस से आर स्क्वायर मल्टीप्लाई करेंगे तो ए आर, फिर है ए आर क्यूब। देखिए AP में क्या था, three numbers in an A P, उसके अंदर कॉमन डिफरेंस डी था, इसके अंदर कॉमन रेशियो जो है आर है। इस और four terms in an A P, उसके अंदर जो कॉमन डिफरेंस था वो टू डी था, इसके अंदर आर स्क्वायर है। अब चलिए हम five terms in an G P पे चलते हैं। अब देखिए five numbers in an A P, इसके अंदर आपको सबसे पहला जो टर्म लेना है वो ए बाई आर स्क्वायर, और इसमें आपको याद करना है कि कॉमन रेशियो जो है आर है। तो देखिए अब इसको आप आर से मल्टीप्लाई करिए तो इसके अंदर क्या आएगा ए बाई आर. अब इसको आप फिर से आर से मल्टीप्लाई कीजिए तो देखिए यहाँ ए आ जाएगा, फिर आर से करेंगे तो ए आर, फिर आर से करेंगे तो ए आर स्क्वायर। तो five numbers in a G P में क्या याद रखना आपको, कॉमन रेशियो क्या है आर है। पहला term A by R square, इसको देखिए आर से मल्टीप्लाई कीजिए तो ये ए बाई आर, इसको अगर आप आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए, फिर आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए आर, फिर इसको आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए आर स्क्वायर, ठीक है। अब मैं आपको फिर से एक बार रिवाइज करा देता हूँ AP वाला। तो देखिए three numbers in, in an A P, A minus D, A, A plus D, common ratio D. तो देखिए इसमें four terms in an A P है, A minus three D, A minus D, A plus D, A plus three D, इसमें कॉमन डिफरेंस टू डी। देखिए आप पैटर्न याद कीजिए, इसमें डी टू डी और फिर जो है कॉमन डिफरेंस वापस से डी है। Five terms in an A P, A minus two D, A minus D, A, A plus D, A plus two D. अब three numbers in a G P, A by R, A, A R, common ratio R, फिर है आर स्क्वायर और फिर है लास्ट में वापस से आर, ठीक है। और four terms in N G P याद कीजिए, A by R cube, A by R, A R, A R cube. और अब five terms in N G वो है A by R square, A by R, A, A R, A R square, और इसमें वापस से कॉमन रेशियो जो है आर है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. Video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।